नमस्कार दोस्तों, मेरे नाम है शिखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं सामान्य हिंदी के महत्वपूर्ण प्रश्नों को और इसमें हम देखेंगे अनेक शब्दों के लिए एक शब्द से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। दोस्तों, टॉपिक वाइज हम यहाँ पर देखने वाले हैं और यहाँ से दोस्तों प्रश्न एग्जाम में जरूर से पूछा जाता है। इतने सारे दोस्तों एग्जाम होने हैं, निश्चित रूप से दोस्तों यहाँ से प्रश्न आपको देखने को मिलेगा। इसमें दोस्तों उन प्रश्नों को लिया गया है जो किसी न किसी एग्जाम में दोस्तों पूछे जा चुके हैं, इसलिए महत्वपूर्ण है। मुझे उम्मीद ही नहीं, पूरा विश्वास भी है कि आप वीडियो को अंत तक जरूर से देखेंगे। लगभग दोस्तों हम 87 क्वेश्चन को यहाँ पर हम देखने वाले हैं और इतने में से आपका स्कोर कितना रहा कमेंट बॉक्स में आप जरूर से बताइएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा सदाबहार प्रश्न है और कई बार ये प्रश्न दोस्तों देखने को मिलता है। पहला प्रश्न है, कंजूसी से धन व्यय करने वाला के लिए एक शब्द है। जल्दी से दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है, कंजूसी से धन व्यय करने वाला के लिए एक शब्द, कृपण, मितव्ययी, अल्पव्ययी या मृषण। दोस्तों मृषण का विलोम होता है रुक्ष, ये भी एक परीक्षा में पूछा गया था, किसी परीक्षा में पूछा गया था। तो यहाँ पर दोस्तों कंजूसी से धन व्यय करने वाला, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कृपण। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, पीढ़ी दर पीढ़ी चला आने वाला, इसके लिए समुचित शब्द है। पीढ़ी दर पीढ़ी, परागत, कर्मागत, तथागत या फिर अन्वयागत। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अन्वयागत। बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, एग्जाम में दोस्तों ये प्रश्न भी पूछा गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, भला चाहने वाला, जो दोस्तों आपका भला चाहता हो उसके लिए एक शब्द क्या होगा? क्या निस्वार्थ होगा, हितैषी होगा या पुण्यात्मा कहेंगे या सहायक कहेंगे? दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा भला चाहने वाला कहलाता है क्या? हितैषी। बोले तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। सी फॉर चमोली हमारा यहाँ पर बिल्कुल सही उत्तर है। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, किसी की सहायता करने के लिए एक शब्द, किसी की सहायता करने वाला। अभी दोस्तों हमने देखा था भला चाहने वाला, वो था हितैषी। अब है किसी की सहायता करने वाला, ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर हमारा सहायक। सहकार करेंगे नहीं, सहृदय सहचर नहीं, ये हो जाएगा यहाँ पर हमारा सहायक। अगला प्रश्न है, जो खाने योग्य न हो, जो खाने योग्य न हो दोस्तों उसे कहेंगे क्या? अखाद्य। बिल्कुल आसान है, जो खाने योग्य न हो उसे कहेंगे दोस्तों अखाद्य। बोले तो ऑप्शन नंबर ए होगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर, जो खाने योग्य ना हो उसे कहेंगे अखाद्य। बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। अपाच्य दोस्तों जो पचे ना। अगला प्रश्न है, जिसके पास घर ना हो, ये प्रश्न भी दोस्तों एग्जाम में कई बार आता है। जिसके पास घर ना हो, गृही, अभिषेक, अभिषेक दोस्तों वर्तनी में भी आता है, तो अभिषेक वर्तनी में भी आपको याद रखना है। अंकिचन या अनिकेत, अब बहुत से बच्चे अंकिचन और अनिकेत में ही गलती करते हैं। इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों जिसके पास घर ना हो उसे कहते हैं अनिकेत। अंकिचन दोस्तों किसे कहते हैं, अभी प्रश्न आने वाला है। अगला प्रश्न है, अवसर के अनुरूप बदल जाने वाले को कहते हैं, क्या उसे आदर्शवादी कहते हैं, अवसरवादी कहते हैं, यथास्थितिवादी कहते हैं या फिर भाववादी कहते हैं? जल्दी से आपको यहाँ पर बताना है। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा अवसर के अनुरूप बदल जाने वाले को। दोस्तों अगर आपने ऑप्शन नंबर डी टिक किया अवसरवादी, दोस्तों आपका एक नंबर मिलने की बजाय यहाँ पर आपसे एक नंबर बहुत दूर चला गया है। इसका सही उत्तर हो जाएगा यथास्थितिवादी। बोले तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। कनिष्ठ सहायक परीक्षा दोस्तों 2019 में प्रश्न पूछा गया था, अवसर के अनुरूप बदल जाने वाले को कहते हैं यथास्थितिवादी। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, जो अपने स्थान या स्थिति से अलग न किया जा सके वाक्यांश के लिए एक शब्द अटल, अच्युत, अदेय या अटूट। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर हमारा जो अपने स्थान या स्थिति से अलग न किया जा सके उसे कहेंगे अच्युत, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, जिस स्त्री के पुत्र और पति ना हो, इस वाक्य के लिए एक शब्द दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है। आपके ऑप्शन है अवीरा, अबला, अकेल्या या असहाय। तो ये दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है कि इसका क्या होगा, जिस स्त्री के पुत्र और पति ना हो। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर ए अवीरा। तो ये आपको याद रखना है। एक प्रश्न दोस्तों जल्दी से आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, वह कन्या जिसके विवाह करने का वचन दिया गया हो, वह कन्या जिसके विवाह करने का वचन दिया गया हो, उसके लिए दोस्तों एक शब्द क्या होगा, जल्दी से लिखिए कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, निम्नलिखित विकल्प में से चार प्रश्न यहाँ पर दिए गए हैं, उस सही विकल्प का चयन करें जो वाक्यांश के लिए एक शब्द का विकल्प है। तो खैर इतना याद नहीं रखना है। जो थोड़ा जानता है, जो थोड़ा जानता है दोस्तों सर्वज्ञ, ये तो सब कुछ जानेगा। फिर अल्पज्ञ या अल्प, अल्प का अर्थ होता है दोस्तों कम, तो ये तो होगा नहीं, ये होगा दोस्तों अल्पज्ञ। जो थोड़ा जानता है उसके लिए एक शब्द है यहाँ पर हमारा अल्पज्ञ। तो बोले तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही उत्तर, कम जानने वाला या थोड़ा जानने वाला दोस्तों कहलाता है अल्पज्ञ।
अगला प्रश्न है, ये प्रश्न में दोस्तों बार बार एग्जाम में आता है, आर ओ आर ओ तक में प्रश्न दोस्तों आता है, जो प्रमाण से सिद्ध न हो सके के लिए एक शब्द है। अब बहुत से बच्चे इसमें क्या करेंगे, अप्रमाणित करेंगे और एक नंबर उनको मिलने की बजाय एक नंबर उनसे चले जाएगा कोसों दूर। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों जो प्रमाण से सिद्ध ना हो सके उसके लिए एक शब्द है अप्रमेय। बोले तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा पृथ्वी, ग्रहों, तारों आदि का स्थान के लिए एक शब्द यहाँ पर आपको बताना है। क्या धरती में? आप कहेंगे बिल्कुल नहीं, समंदर में कतई नहीं, विश्व में नहीं दोस्तों, पृथ्वी, ग्रहों, तारों का स्थान दोस्तों ये है अंतरिक्ष। अंतरिक्ष इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, जिसकी कोई उपमा न दी जा सके के लिए एक शब्द होगा दोस्तों, एक कई बार आता है ये प्रश्न भी, जिसकी कोई उपमा न दी जा सके दोस्तों ज्ञानी तो उसे कतई नहीं कहेंगे, अल्पज्ञ अभी हमने देखा ही था, अल्पज्ञ किसे कहेंगे, जो थोड़ा जानता हो, जो कम जानता हो। तो यहाँ पर दोस्तों उत्तर होगा अनुपम, जिसकी कोई उपमा न दी जा सके उसे कहेंगे अनुपम। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, पीछे चलने वाला, आपको सिर्फ इतना ही देखना है, पीछे चलने वाला क्या कहेंगे उसे, पिछलग्गू कहेंगे क्या, या फिर यहाँ पर हमारा आगत है, अनुगत है या पिछल। आगत दोस्तों नहीं होगा, पीछे चलने वाला की बात की पिछलग्गू क्या आप करेंगे दोस्तों, नहीं, ये हो जाएगा अनुगत। पीछे चलने वाले के लिए दोस्तों शब्द हो जाएगा अनुगत। तो ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, पूछा गया था एग्जाम में। अगला प्रश्न यहाँ पर हमारा आदि से अंत तक, ये प्रश्न भी दोस्तों कई बार आता है, क्या समीचीन, समकालीन, अनादि या फिर आद्योपांत। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा आदि से लेकर अंत तक के लिए एक शब्द है यहाँ पर हमारा, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी आद्योपांत। बहुत ज्यादा दोस्तों महत्वपूर्ण है, आदि से अंत तक ये हो जाएगा आद्योपांत, बोले तो ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, जिस पर आक्रमण हो वाक्यांश के लिए उचित शब्द है आक्रमण, आक्रांत, आक्रामक नहीं, आक्रामक, आक्रामक बल्लेबाज, आत्मघाती थैली, लाइसोसोम, ये भी नहीं होगा। तो यहाँ पर उत्तर होगा दोस्तों यहाँ पर हमारा आक्रमण नहीं होगा, जिस पर आक्रमण हो दोस्तों उसे कहेंगे आक्रांत, आक्रांत याद रखिएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, जो इंद्रियों की पहुंच से बाहर हो, इंद्रियों की पहुंच से बाहर हो। अब इंद्रधनु दोस्तों क्या ऐसा है? जी नहीं। इंद्रिय निग्रह ये भी दोस्तों सही नहीं, इंद्रियातीत या इंद्रजीत, जल्दी से आपको बताना है।
इंद्रियों को जीत लिया दोस्तों इंद्रजीत, पर ये तो है नहीं इंद्र, ये जीत, ये गलत है, ये हो जाएगा इंद्रियातीत। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दोस्तों इसका सही उत्तर। जो इंद्रियों की पहुँच से बाहर हो उसे कहेंगे दोस्तों इंद्रियातीत, और जो इंद्र को जो दोस्तों जीत ले, इंद्र पर विजय प्राप्त कर चुका हो, उसे कहेंगे इंद्रजीत। अगला प्रश्न दोस्तों देखिए, प्रश्न नाम लिया और प्रश्न हाजिर है। जो इंद्र पर विजय प्राप्त कर चुका हो दोस्तों उसे कहेंगे इंद्रजीत, ना कि इंदु। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, पूरब और उत्तर के बीच की दिशा। बहुत से बच्चे इस प्रश्न में गलती करेंगे। इसका सही उत्तर हो जाएगा पूरब और उत्तर के बीच की दिशा दोस्तों ये कहलाती है ईशान। ईशान तो ये आपको याद रखना है, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। वायव्य के लिए दोस्तों शब्द अभी आने वाला है। अगला प्रश्न है, जो धरती फोड़कर जन्मता हो वाक्य के लिए उपयुक्त शब्द, ये यहाँ पर आपको बताना है, द्विज, स्वयंभू, उद्भिज या भूधर। जो धरती फोड़कर जन्मता हो दोस्तों उसे कहेंगे उद्भिज। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, अच्छे कुल में जन्म लेने वाला के लिए एक शब्द हो दोस्तों उसे कहेंगे क्या? अच्छे कुल में जन्म ले दोस्तों उसे द्विज तो नहीं कहेंगे, द्विज कहा जाता था कुड़िंदु को, कुड़िंदु नरेशु को कहा गया है द्विज, द्विजश्रेष्ठ। कुड़िंदु नरेशु को कहा गया द्विजश्रेष्ठ, कुड़िंदु को कहा गया है द्विज। और द्विज दोस्तों अनेकार्थी शब्द है। द्विज पक्षी, ब्राह्मण, अंडा, दांत, बहुत सारे का दोस्तों आप कहेंगे पक्षी, अंडा, ब्राह्मण, दांत, बहुत का है दोस्तों द्विज। द्विज अनेकार्थी शब्द में आता है। तो अच्छे कुल में जन्म लेने वाला दोस्तों उसे कहते हैं कुलीन। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है, किसी तथ्य को जानने की इच्छा रखने वाला दोस्तों कुलीन, तो अभी हमने देखा था कि जो अच्छे कुल में जन्म लेने वाला हो। आशाती दोस्तों ये तो होगा नहीं, ये हो जाएगा किसी तथ्य को जानने की इच्छा रखने वाला, ये हो जाएगा जिज्ञासु। अगला प्रश्न है, इंद्रियों को जीत लिया हो जिसने, वाक्यांश के लिए सही विकल्प का चयन कीजिए दोस्तों, उसे कहेंगे इंद्रियों को जीत लिया हो जिसने, इसे कहेंगे हम जितेंद्रिय। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। और आपके मन में आ रहा होगा कि देखिए अभी मैं हम हमने देखा था जो इंद्र पर विजय प्राप्त कर चुका दोस्तों उसे कहेंगे इंद्रजीत, और यहाँ पर है इंद्रियों को जीतने जीत लिया हो उसे कहेंगे जितेंद्रिय। अंतर है दोस्तों, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, पैसे से मनुष्य की जीवन जीने की इच्छा बलवती होती है, रेखांकित के लिए एक शब्द। अब दोस्तों यहाँ पर है कि जीवन जीने की इच्छा के लिए एक शब्द क्या होता है, उसे कहते हैं जिजीविषा। जिजीविषा छोटी जी रहेगी, फिर बड़ी, फिर वी, फिर सा, ये वर्तनी में भी आता है इसलिए याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, तर्क के द्वारा माना गया हो वाक्यांश के लिए एक शब्द यहाँ पर आपको बताना है, उसे कहें तटस्थ। दोस्तों तटस्थ, तटस्थ तो नहीं होगा, और जो तर्क के द्वारा दोस्तों माना गया उसे कहेंगे यहाँ पर हमारा तर्क संगत, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। तो बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। तर्क संगत हो जाएगा इसका सही उत्तर, जो तर्क के द्वारा माना गया हो तो ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर हमारा तर्क संगत। तटस्थ दोस्तों ये होगा, मान लीजिए कि आपकी माता जी और आपकी श्रीमती जी लड़ाई होगी तो आप किसी के पक्ष में नहीं है, तो ये हो जाएगा दोस्तों तटस्थ, आप बिल्कुल तटस्थ हैं, ये हो जाएगा option number D, sorry D तो इसके लिए होगा, और यहाँ पर होगा तर्क के द्वारा माना गया उसे कहेंगे तर्क संगत, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, गोद लिया हुआ पुत्र के लिए एक शब्द दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है। पति पत्नी का जोड़ा दोस्तों दंपत्ति होता है, गोद लिया हुआ पुत्र दोस्तों ये कहलाता है दत्तक पुत्र, तो ये हो जाएगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, जो मुश्किल से प्राप्त हो उसे कहते हैं, जो मुश्किल से प्राप्त हो दोस्तों उसे सुलभ तो कहेंगे नहीं, है ना, जो मुश्किल से प्राप्त हो ये हो जाएगा दोस्तों दुर्लभ हो जाएगा इसका सही उत्तर, जो मुश्किल से प्राप्त हो उसे कहेंगे दुर्लभ, बोले तो ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, जो देने योग्य है के लिए एक शब्द, क्या दान, गे, पे, दे, तो जल्दी से आपको यहाँ पर बताना है जो देने योग्य दोस्तों उसे कहेंगे दे, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न दोस्तों यहाँ से भी प्रश्न अक्सर बनता है, जंगल में लगने वाली आग, समुद्र में लगने वाली आग और पेट में लगने वाली आग। तो जंगल में लगने वाली आग के लिए दोस्तों शब्द है, इसका सही उत्तर हो जाएगा जंगल में लगने वाली आग, ये हो जाएगा दावानल। समुद्र में लगने वाली आग दोस्तों ये हो जाएगा बड़वानल। पेट में लगने वाली आग दोस्तों हो जाएगा जठराग्नि। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दावानल। जंगल में लगने वाली आग दोस्तों इसे कहते हैं दावानल। कई बार दोस्तों ये प्रश्न एग्जाम में पूछा जा चुका है। अगला प्रश्न है, रात में विचरण करने वाला प्राणी, दोस्तों जो रात में कौन निकलेगा दोस्तों उसे कहेंगे क्या, रात में निशाकर दोस्तों नहीं होगा, निशाचर होगा, निशाचर राक्षस, बोले तो ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, जिसके हृदय में ममता नहीं, तो उसके लिए दोस्तों कौन सा शब्द है, जिसके हृदय में ममता नहीं दोस्तों उसे कहेंगे क्रूर तो नहीं कहेंगे, इसे कहेंगे दोस्तों निर्मम, ऑप्शन नंबर सी, जिसके हृदय में ममता नहीं है उसे कहेंगे निर्मम। अगला प्रश्न है, जिनका प्रयोग निश्चित शब्द समुदाय या पूरे वाक्य का अतिरिक्त भावार्थ प्रदान करने के लिए होता है उसे क्या कहते हैं। जबरदस्त प्रश्न है दोस्तों, एग्जाम में अगर ये पूछा जाएगा तो बहुत से बच्चे इस प्रश्न में गलती करेंगे। निपात, व्यधिकरण, समानिधि, समानाधिकरण या विस्मयादिबोधक। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों जिनका प्रयोग निश्चित शब्द समुदाय या पूरे वाक्य का अतिरिक्त भावार्थ प्रदान करने के लिए होता है दोस्तों उसे कहते हैं निपात, बोले तो ऑप्शन नंबर डी।
अगला प्रश्न दोस्तों, कई बार प्रश्न एग्जाम में आता है, बिना पलक झपकाए के लिए एक शब्द है। बिना पलक झपकाए दोस्तों इसके लिए एक शब्द यहाँ पर होगा, उसे कहेंगे निर्निमेष। निर, निष्पलक दोस्तों नहीं, निर्निमेष। बिना पलक झपकाए ये होगा दोस्तों यहाँ पर हमारा निर्निमेष। अगला प्रश्न है दोस्तों, पार्थिव आपको यहाँ पर बताना है। पार्थिव जिसका संबंध मनुष्य से है, जिनका संबंध प्रथा से है, जिसका संबंध ईश्वर से है या जिसका संबंध पृथ्वी से है। दोस्तों ये हो जाएगा जिसका संबंध पृथ्वी से है उसे दोस्तों कहते हैं क्या, पार्थिव। तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न यहाँ पर हमारा गिरा हुआ। गिरा हुआ के लिए एक शब्द दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है क्या, धराशायी, पातिकी, लुंठित या पतित। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा गिरा हुआ के लिए एक शब्द है, ये हो जाएगा पतित, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, जो आंखों के सामने हो, क्या दोस्तों उसे सुलभ कहेंगे? नहीं, सुलभ जो आसान से मिले, प्रीतम नहीं, जो आंखों के सामने हो दोस्तों उसे कहेंगे हम प्रत्यक्ष। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सही उत्तर, जो आंखों के सामने हो दोस्तों उसे कहेंगे प्रत्यक्ष। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, दिए गए वाक्य के लिए एक शब्द चयन कीजिए। पाप करने के बाद स्वयं दंड पाना, प्रताड़ना, प्रायश्चित, पश्चाताप या फिर हार मान लेना। तो प्रताड़ना और हार मान लेना दोस्तों दो ऑप्शन तो आपके गए, अब प्रायश्चित और पश्चाताप यही आपको यहाँ पर बताना है दोस्तों। ये हो जाएगा पाप करने के बाद स्वयं दंड पाना, इसे कहेंगे प्रायश्चित। पश्चाताप तो फिर जब पाप करने के बाद आपको लग रहा है कि आपने गलत कर दिया, वो हो जाएगा पश्चाताप, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है प्रत्युत्पन्नमति। दोस्तों ये बहुत आता है एग्जाम में, प्रत्युत्पन्नमति शब्द का वाक्यांश होगा। इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों जो तत्काल सोचकर उत्तर दे सके, जैसे कि आपकी बुद्धि भी है कैसी, प्रत्युत्पन्नमति, जो तत्काल सोचकर उत्तर दे सके दोस्तों, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी प्रत्युत्पन्नमति दोस्तों उसे हम कहेंगे। अगला प्रश्न है प्राणदा के लिए अनेक शब्द है। प्राणदा, प्राण यानी कि दोस्तों वायु, तो प्राणदा, तो प्राण दोस्तों हो जाएगा जीवन देने वाली दवा, प्राण जीवन देने वाली दवा, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है प्रज्ञा चक्षु के लिए वाक्यांश। प्रज्ञा चक्षु दोस्तों ये जबरदस्त प्रश्न है। चक्षु ही जिसकी प्रज्ञा हो, बुद्धि जिसका नेत्र हो, प्रज्ञा और चक्षु जिसके समान हो, या फिर बुद्धि और ज्ञान होने वाली प्रज्ञा, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों बुद्धि जिसका नेत्र हो उसे कहेंगे हम प्रज्ञा चक्षु, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
अगला प्रश्न है, खाने की इच्छा के लिए उपयुक्त शब्द है। खाने की इच्छा दोस्तों इसे कहेंगे बुभु, भूभू नहीं होगा, विभू नहीं होगा, ये भी, ये भी गलत है, ये हो जाएगा बुभुक्षा। दोस्तों इसे कहेंगे खाने की इच्छा के लिए एक शब्द हो जाएगा बुभुक्षा। अगला प्रश्न है दोस्तों, जबरदस्त प्रश्न एग्जाम में बार बार दोस्तों ये प्रश्न पूछा जाता है। भूमि के अंदर की जानकारी रखने वाले, भूमि की अंदर की जानकारी रखने वाले को दोस्तों कहा जाता है भूगर्भवेत्ता दोस्तों कहा जाता है, ना कि पुरातत्ववेत्ता। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा भूगर्भवेत्ता, भूमि के अंदर की जानकारी रखने वाला। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। पूछा गया था कनिष्ठ सहायक में, भविष्य में होने वाला के लिए एक शब्द है। तो दोस्तों हम कहते हैं भावी पीएम, भावी सीएम, भावी पटवारी। दोस्तों आज जैसे आप भावी पटवारी हैं, ये हो जाएगा भावी और भविष्य में होने वाला। अगला प्रश्न है, मोक्ष की कामना करने वाला। दोस्तों इसे कहेंगे, जैसे अभी हमने देखा था कि खाने की इच्छा बुभुक्षा, तो यहाँ पर है मोक्ष की कामना करने वाला मुमुक्षु, मुमुक्षी नहीं होगा, ये हो जाएगा मुमुक्षु। मोक्ष की इच्छा की कामना करने वाला दोस्तों इसे कहेंगे मुमुक्षु। बार बार दोस्तों ये प्रश्न पूछा जा चुका है, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है एग्जाम में, बहुत बार दोस्तों रिपीट होता है, याद रखिएगा। मोक्ष की कामना करने वाला ये कहलाता है मुमुक्षु। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, जो कम खर्च करता हो, ये यहाँ पर आपको बताना है। अभी दोस्तों हमने देखा था कंजूसी से धन व्यय करने वाला दोस्तों उसे कहा था हमने क्या, कृपण कहा था। अब कृपण तो यहाँ पर ऑप्शन है नहीं। जो कम खर्च करता दोस्तों वहां पर एक ऑप्शन मितव्ययी भी था, कंजूस दोस्तों नहीं करेंगे, मक्खी चूस भी दोस्तों नहीं कहेंगे, लोभी तो कतई नहीं कहेंगे। जो कम खर्च करता दोस्तों उसे कहेंगे मितव्ययी। तो बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। जो हर समय अपना मतलब साधता हो उसे कहते हैं दोस्तों क्या मतलब ही कहते हैं, स्वार्थी कहते हैं, परमार्थी कहते हैं, ये स्वार्थी कहते हैं। दोस्तों जो हर समय अपना मतलब साधता हो दोस्तों उसे स्वार्थी भी कहेंगे और मतलबी भी कहेंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पर दोनों उत्तर सही हो रहे हैं। ऐसे में दोस्तों फिर या तो आपको बोनस सभी को मिल जाएगा, प्रश्न डिलीट हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों उसे मतलबी भी कह सकते हैं, स्वार्थी तो कहते ही कहते हैं जो हर समय अपना मतलब साधता हो। अगर दोस्तों इस तरह का प्रश्न एग्जाम में आता है और इस तरह से ऑप्शन रहते हैं तब दोस्तों फिर आप उस पर ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं और आपको एक नंबर मिल जाएगा बोनस में। अगला प्रश्न है पर हमारा, जो इस लोक की बात करे, आपको दोस्तों इतनी लंबी चौड़ी परिभाषा नहीं देखनी है, खाली प्रश्न है ये। जो इस लोक की बात है दोस्तों उसे कहेंगे लौकिक। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल सटीक उत्तर। अगला प्रश्न है हमारा, जो सब कुछ जानता हो दोस्तों उसे ज्ञानी कहेंगे क्या, बहुज्ञ कहेंगे क्या, त्रिकालज्ञ कहेंगे या सर्वज्ञ कहेंगे? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों उसे कहेंगे सर्वज्ञ।
अगला प्रश्न है, एक ही समय में वर्तमान के लिए एक शब्द है। जबरदस्त दोस्तों प्रश्न है, इसे कहेंगे समसामयिक। एक ही समय में वर्तमान समसामयिक घटना। शाश्वत का दोस्तों विलोम होता है नश्वर, ये भी लगे हाथ याद रखिए। तो एक ही समय में वर्तमान दोस्तों ये हो जाएगा समसामयिक। अगला प्रश्न दोस्तों, आगे बढ़े इससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से दोस्तों कर दीजिए लाइक। अगला प्रश्न है, किसी कथन पर सहमत होना वाक्य के लिए एक शब्द है। क्या समर्थन, स्वीकृति दे दी या अनुमोदन या सहमति? तो ये हो जाएगा किसी कथन पर सहमत होना दोस्तों, उसे कहेंगे हम सहमति। अगला प्रश्न है, दूसरों की बातों में दखल देना का एक शब्द होगा, उसे कहेंगे दोस्तों अगर कोई दूसरों की बातों में दखल दे तो दोस्तों उसे कहेंगे हस्तक्षेप। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही उत्तर। वर्तनी में भी दोस्तों आता है हस्ताक्षेप वहां पर लिखा होगा और हस्तक्षेप वहां पर लिखा होगा, कुछ इस तरह से दोस्तों ऑप्शन रहेंगे। तो हस्तक्षेप दोस्तों बिल्कुल सही उत्तर होगा वर्तनी में भी, और जो दूसरों की बातों में दखल दे उसे कहेंगे हस्तक्षेप। अगला प्रश्न है, अनेक युगों से चले आने वाला, अनेक युगों से चले आने वाले वाक्यांश के लिए उचित शब्द होगा। इस प्रश्न में बहुत से बच्चे गलती करेंगे, पर आपको दोस्तों नहीं करना है। अगर दोस्तों आपने यहाँ पर कालांतर किया हुआ तो आप बिल्कुल गलत हैं, समीचीन भी नहीं होगा। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों अनेक युगों से चले आने वाला, ये हो जाएगा सनातन, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, सौ वर्षों का समूह। कितना आसान है दोस्तों, सौ वर्षों का समूह देखिए क्या होगा, शताब्दी, बिल्कुल आसान है। शैव कहते हैं दोस्तों, शैव उसे कहेंगे, आपने पढ़ा होगा, जो भगवान शिव की दोस्तों उपासना करता है उसे कहते हैं हम शैव, जो विष्णु के उपासक वैष्णव। अगला प्रश्न है, जिसका उच्चारण न किया गया हो के लिए एक शब्द। दोस्तों ये प्रश्न भी बार बार आने वाले प्रश्नों में से एक है। जिसका उच्चारण न किया गया हो, अनुत्तरित, अनुच्चरित, समुच्चरित या मौन। अब मौन समुच्चरित का तो कोई लेना देना है नहीं, अनुत्तरित या अनुच्चरित। दोस्तों देखिए अनुत्तरित, अनुत्तरित भी नहीं होगा क्योंकि उत्तर न दिया गया हो, ये भी नहीं होगा। उच्चारण कहा गया तो ये होगा अनुच्चरित, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, दोपहर के बाद का समय। ये दोस्तों अच्छा प्रश्न है, दोपहर के बाद का समय। दोस्तों आपने जो पुराने मोबाइल में देखा होगा, जैसे जो नोकिया बारह सौ आठ है, जो नोकिया ग्यारह सौ आता था, उसमें लिखा होता था कि अपराह्न इतने बजे, तो ये हो जाएगा दोस्तों अपराह्न, इसका सही उत्तर हो जाएगा दोपहर के बाद का समय। गोधूली दोस्तों ये हो जाएगा शाम का समय, जिस समय पशु घर को जाते हैं चरकर, उस वो दोस्तों जो समय होता है संध्या का समय होता है गोधूली, और इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों अपराह्न, दोपहर के बाद का समय हो जाएगा अपराह्न। अगला प्रश्न है, अनियमित। अनियमित दोस्तों आप किसे कहेंगे, जिस पर कोई नियंत्रण न हो, या जो नियमानुकूल न हो, या जो निवारण, जिसका निवारण न हो सकता हो, या फिर जिसके संबंध में कोई निर्णय न हुआ हो। जबरदस्त प्रश्न दोस्तों अक्सर एग्जाम में आता है। अनियमित दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा जो नियमानुकूल न हो, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर।
अगला प्रश्न है, अनुगृहीत शब्द के लिए एक वाक्य, अनुगृहीत। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा, जो अनुग्रह से युक्त हो उसे कहेंगे अनुगृहीत, बोले तो ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, जिसका जन्म छोटी जाति में हुआ हो। अभी दोस्तों हमने देखा था जिसका जन्म उच्च जाति में हुआ हो कुलीन था, और जिसका जन्म दोस्तों छोटी जाति में निचले वर्ण में हुआ हो के लिए उपयुक्त शब्द दोस्तों ये हो जाएगा यहाँ पर हमारा शूद्र, ऑप्शन नंबर बी। अछू दोस्तों नहीं होगा, अंडे से जन्म अंडज, तो इसका सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी। ये प्रश्न दोस्तों आ जाता है कभी कभी एग्जाम में। अगला प्रश्न है, जो वाणी द्वारा व्यक्त न किया जा सके। जबरदस्त प्रश्न है दोस्तों, जो वाणी द्वारा व्यक्त न किया जा सके रहस्य दोस्तों नहीं कहेंगे, आत्म साक्षात्कार कतई नहीं, स्वानुभूति या अनिर्वचनीय। तो ये इसका सही उत्तर होगा दोस्तों, जो वाणी द्वारा व्यक्त न किया जा सके अनिर्वचनीय, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है दोस्तों, जिसे बुढ़ापा न आए, दोस्तों जिसे बुढ़ापा न आए दोस्तों उसे कहेंगे अमर, दोस्तों नहीं कहेंगे, उसे कहेंगे अजर। जिसे बुढ़ापा ना आए दोस्तों उसे कहेंगे अजर, जो मरे ना उसे कहेंगे अमर। जो क्षमा करने योग्य नहीं है दोस्तों उसे क्या कहेंगे? अक्षम्य कहेंगे, अक्षम्य, क्षमा क्षम्य, तो अक्षम्य, जो क्षमा करने योग्य नहीं है उसे कहेंगे अक्षम्य। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, जिस पर हमला न किया गया हो, जिस पर हमला न किया गया हो, ये यहाँ पर आपको बताना है। अयोध्या, प्रभु श्री राम, नहीं ये तो होगा नहीं, अनाक्रांत, आक्रामक या आक्रांत। तो जल्दी से दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है जिस पर हमला न किया गया दोस्तों एक उसका से उत्तर हो जाएगा अनाक्रांत, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, जिसका शत्रु जन्मा ही न हो, दोस्तों उसे कहेंगे, ये प्रश्न भी बार बार आने वाले प्रश्नों में से एक है, जिसका शत्रु जन्मा ही न हो दोस्तों अजन्मा, अजन्मा दोस्तों वो होगा जो जन्मा ही नहीं है, अजेय, आक्रांत या अजात शत्रु। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा जिसका शत्रु जन्मा ही न हो उसे कहेंगे अजात शत्रु, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, वाक्यों में ऐसे शब्दों को छोड़ दिया जाता है जिनके न रहने पर भी प्रसंग में वाक्य को समझने में बाधा नहीं पड़ती कहलाती। दोस्तों ये जबरदस्त प्रश्न है, ये दोस्तों टेट एग्जाम इन एग्जामों में भी आता है, बड़े बड़े एग्जाम में प्रश्न आता है, जबरदस्त प्रश्न है, रिपीट होने वाला प्रश्न है। तो वाक्यों में ऐसे शब्दों को छोड़ दिया जाता है जिसके न रहने पर भी प्रसंग में वाक्य को समझने में बाधा नहीं पड़ती दोस्तों उसे कहते हैं अध्याहार। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर दोस्तों। बार बार पूछे जाने वाले प्रश्नों में से एक है, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, जिसे गिना ना जा सके। दोस्तों जिसे गिना ना जा सके उसे क्या कहते हैं हम? अनगिनत कहते हैं। बहुत आसान है, देखिए वर्तनी यहाँ पर आपको पहचाननी है, बाकी अनगिनत बड़ी की लिख दी, ये अगिनत लिख दिया, ये ये गलत है, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जिसे गिना ना जा सके उसे कहेंगे अनगिनत।
जिसे वाणी व्यक्त न कर सके, जबरदस्त प्रश्न दोस्तों, जिसे वाणी व्यक्त न कर सके। अभी दोस्तों हमने देखा था अनिर्वचनीय, ये दोस्तों गलत लिखा हुआ है। देखिए वर्तनी आपको यहाँ पर पहचानना है कुल मिलाकर, तो हिंदी दोस्तों वर्तनी भी यहाँ पर आपको शुद्ध लिखना है और जो हम देख रहे हैं वाक्यांश के लिए एक शब्द ये भी आपको सही करना है। तो अनिर्वचनीय इस तरह से लिखा जाएगा, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, अपराध बोध से होने वाली ग्लानि दोस्तों उसे क्या कहेंगे? लज्जा, निंदा, आत्मग्लानि या फिर पश्चाताप। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों अपराध बोध से होने वाली ग्लानि उसे कहेंगे आत्मग्लानि। अगला प्रश्न दोस्तों, ये प्रश्न भी अक्सर आ जाता है एग्जाम में, जिसकी भुजाएं घुटनों तक लंबी हो, इसके लिए एक शब्द यहां पर आपको बताना है। अब देखिए विषमबाहु समबाहु दोस्तों, विषमबाहु त्रिभुज तो होगा नहीं, अजान बाहु या फिर आजानुबाहु, इन दोनों में टक्कर है दोस्तों, 19-20 का अंतर है इसमें। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आजानुबाहु, ना कि अजान, अजान बाहु। तो जिसकी भुजाएं घुटनों तक लंबी दोस्तों उसे कहेंगे आजानुबाहु। अगला प्रश्न है, जो शीघ्र प्रसन्न हो जाए दोस्तों उसे कहते हैं क्या? उसे कहते हैं आशुतोष। जैसे दोस्तों भगवान शिव शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं तो भगवान शिव का एक पर्यायवाची भी है आशुतोष। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो शीघ्र प्रसन्न हो जाए उसे कहेंगे आशुतोष। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, अपने जीवन पर स्वयं लिखी कथा वाक्यांश के लिए एक शब्द। दोस्तों जबरदस्त प्रश्न, देखिए ऑप्शन रेखा चित्र, आत्मग्लानि, तो ये तो होगा नहीं, ये अभी हमने देखा था कि आत्मग्लानि तो उसे कहेंगे कि जो अपराध बोध से होने वाली ग्लानि, ये तो होगा नहीं। संस्मरण या आत्मकथा, दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा अपने जीवन पर स्वयं लिखी कथा दोस्तों उसे कहेंगे आत्मकथा। कहते हैं ना कि इसकी आत्मकथा है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन बड़ी। जिनका संबंध अध्यात्म से हो दोस्तों उसे कहेंगे आध्यात्मिक। कोई शक आपको दोस्तों इस उत्तर में बिल्कुल नहीं, आध्यात्मिक बिल्कुल सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, रवि रोज मंदिर जाता है, वह ईश्वर को मानता है। तो कुल मिला के दोस्तों आपको बताना है, यहाँ पर कुछ भी आए इस तरह का प्रश्न ऑप्शन, आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि ईश्वर को मानने वाला, जो ईश्वर को दोस्तों मानता है उसे कहेंगे आस्तिक, और जो ईश्वर को नहीं मानता है उसे कहेंगे नास्तिक। आपको सिर्फ इतना याद रखना है। अगला प्रश्न है, किसी वस्तु को दूसरे देश में अपने देश में करई कई लाने की क्रिया। दोस्तों अगर किसी दूसरे देश से अपने देश में कोई करई कर लाने की क्रिया दोस्तों, कोई वस्तु हम लाते हैं वहां से दोस्तों उसे कहते हैं आयात। अगर हम यहाँ से भेजेंगे तो उसे कहेंगे निर्यात। तो इसका सही उत्तर दोस्तों आयात। अगला प्रश्न है, जिसे ईश्वर में विश्वास है, दोस्तों जो ईश्वर को मानता है उसे कहेंगे आस्तिक, और जो ईश्वर को नहीं मानता है उसे कहेंगे नास्तिक। अगला प्रश्न है, अनिश्चित जीविका, ये जबरदस्त प्रश्न है। आकाशवृत्ति, अस्थायी सेवा, अर्ध रोजगार या आंशिक सेवा। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा अनिश्चित जीविका आकाशवृत्ति, ऑप्शन नंबर डी होगा इसका बिल्कुल बिल्कुल सटीक उत्तर।
अगला प्रश्न है, ऐसा कवि जो तत्काल रचना करता हो दोस्तों उसे कहेंगे क्या? कुमार विश्वास। ऐसा कवि दोस्तों जो तत्काल रचना करता हो दोस्तों उसे कहेंगे आशु कवि। जैसे दोस्तों कुमार विश्वास है आशु कवि, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, धूर्तों अर्थात जीवों द्वारा होने वाला दुख। जबरदस्त प्रश्न है, देखिए आत्मघाती थैली और आदि भौतिक, आदि दैहिक या आदि दैविक। जल्दी से दोस्तों बताइए, इसका सही उत्तर हो जाएगा धूर्तों द्वारा अर्थात जीवों द्वारा होने वाला दुख आदि भौतिक, ऑप्शन नंबर बी। जबरदस्त प्रश्न एग्जाम में आता है तो बहुत बच्चे यहाँ पर गलती करेंगे। अगला प्रश्न दोस्तों, ये प्रश्न भी अक्सर आ जाता है एग्जाम में कभी कभार। पर्वत की तलहटी वाक्यांश के लिए एक शब्द, पर्वत की तलहटी दोस्तों उसे कहेंगे उपत्यका, उपत्यका, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, जिस पर उपकार किया गया हो उसे कहेंगे दोस्तों कृतज्ञ या उपकृत या कृतार्थ। इन तीनों में दोस्तों जबरदस्त टक्कर है, उर्वरा ये ऑप्शन हटा दिया। अब बताइए जल्दी से यहाँ पर, जिस पर उपकार किया गया हो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा उपकृत, उपकृत। तो याद रखेगा, बहुत से बच्चे गलती करेंगे। अगला प्रश्न है, जिसका संबंध इतिहास से हो दोस्तों उसे क्या कहेंगे? ईश्वर को मानने वाला आस्तिक, कथित, ऐतिहासिक, पौराणिक। तो पौराणिक ग्रंथ तो ऐसा है नहीं, ये हो जाएगा ऐतिहासिक, बोले तो ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है कृतज्ञ। दोस्तों ये प्रश्न भी बहुत बार एग्जाम में आता है, कृतज्ञ और कृतज्ञ। कृतज्ञ किसका संबंध, किसका संक्षिप्तीकरण? उपकार करने वाला, उपकार कराने वाला, किए हुए उपकार को न मानने वाला उसे कहेंगे कृतज्ञ। जो किए हुए उपकार को नहीं मानता है उसे कहेंगे कृतज्ञ। और कृतज्ञ दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो किए हुए उपकार को मानने वाला दोस्तों उसे कहेंगे हम यहाँ पर कृतज्ञ। अगला प्रश्न है, जिसे यह न जान पड़ता हो कि क्या करूं और क्या ना करूं तो उसे कहेंगे दोस्तों किंकर्तव्य विमूढ़, ऑप्शन नंबर डी। जिसे ये न, यहाँ पर होना चाहिए दोस्तों, जिसे ये न जान पड़े कि पटवारी लेखपाल का फॉर्म किस जनपद से भर, भरना चाहिए, अल्मोड़ा, पौड़ी, उत्तरकाशी, चमोली, कहाँ से फॉर्म भरना चाहिए, सभी जनपदों में से, सभी तेरह जनपदों में से, उसे कहेंगे किंकर्तव्य विमूढ़। तो इसका सही उत्तर दोस्तों, जिससे ये न जान पड़े कि क्या करना चाहिए और क्या ना करो दोस्तों, इसका सही उत्तर हो जाएगा किंकर्तव्य विमूढ़। दोस्तों ये प्रश्न भी अक्सर एग्जाम में आ जाया करता है। अगला प्रश्न है, चंद्रमा तथा ब्राह्मण के लिए एक शब्द दोस्तों इसे कहेंगे द्विज, द्विज। अगला प्रश्न अनेकार्थी शब्द है द्विज, अंडा, पक्षी, ब्राह्मण, दांत, चंद्रमा सभी के लिए प्रयुक्त होता है लगभग लगभग। अगला प्रश्न है, जो काम करना कठिन हो। अब दोस्तों जो काम करना कठिन है तो उसे हम क्या कहेंगे? कठिन तो नहीं, असंभव नहीं, हार नहीं माननी, असंभव ऐसा कुछ नहीं होगा, असंभव दोस्तों, असंभव ये अ हटा देंगे तो सबको दोस्तों संभव है, कुछ भी नामुमकिन नहीं है। इसका सही उत्तर हो जाएगा दुष्कर। जो काम करना कठिन हो उसे कहेंगे दुष्कर।
अगला प्रश्न है, जो कठिनाई से मिलता है के लिए एक शब्द। सुलभ दोस्तों जो आसानी से मिले, जैसे सुलभ शौचालय हर जगह उपलब्ध रहता है, तो जो कठिनाई से मिलता है दोस्तों उसे कहेंगे दुर्लभ, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, वन में लगने वाली आग के लिए एक शब्द दोस्तों इसे हमने देखा था, बड़वाग्नि, दावाग्नि, बिरहाग्नि या जठराग्नि। दोस्तों ये आखिरी प्रश्न है हमारा, इसका सही उत्तर आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में, वन में लगने वाली आग के लिए एक शब्द। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे महत्वपूर्ण प्रश्न। मिलते हैं बहुत जल्द एक नई वीडियो में। Thank you friend, thank you so much. अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, तैयारी करते रहिए।